जनपद मैनपुरी के थाना कोतवाली, कुरावली और साइबर सेल की टीम को उस वक्त बड़ी सफलता मिली जब युवक ने कॉल सेंटर बनाकर धोखाधड़ी करने वाले गिरोह के विरुद्ध कोतवाली पुलिस में रिपोर्ट दर्ज कराई, जिसका पर्दाफाश करते हुए पुलिस ने कॉल सेंटर बनाकर लोगों को कॉल कर अपने खाते में अलग अलग किस्तों में धनराशि को डलवाने वाले ग्यारह शातिर अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया। पकड़े गए आरोपियों के पास से पुलिस ने ग्यारह लाख सतहत्तर हजार नकद के अलावा दो कार, उन्नीस मोबाइल, इक्कीस एटीएम कार्ड और तीन तमंचे भी बरामद किए हैं। वहीं पुलिस अधीक्षक ने खुलासा करते हुए वाली थाना कुरावली पुलिस और साइबर टीम को बीस हजार रुपए इनाम घोषित किया है। आपको बता दें कि थाना कुरावली क्षेत्र के गांव बलरामपुर निवासी उदयपाल सिंह ने थाना पर प्रार्थना पत्र देते हुए बताया था कि किसी अज्ञात व्यक्ति के द्वारा मोबाइल टावर लगाने के नाम पर धोखाधड़ी कर करीब 19 लाख रुपए अपने खाते में ट्रांसफर करा लिए हैं, जिसके साथ ही वो अन्य रुपयों की मांग भी कर रहा है। जहां थाना कुरावली पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए तत्काल मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी थी।
ये 16 जनवरी 2023 को अभी किरावली के रहने वाले हैं उदयपाल सिंह। इन्होंने एक ठगी के संबंध में कि उससे टावर, मोबाइल टावर लगवाने के नाम पे 19 लाख रुपए कुछ लोगों ने चार खातों में ट्रांसफ़र करा लिए हैं। इस पर इनकी एप्लीकेशन पर साइबर सेल को जांच के लिए दिया गया। तो जो इन्होंने तकनीकी जांच वगैरह की, उससे पाया कि एक बहुत बड़ा गैंग है जो इनके साथ इस तरह का फ्रॉड किया है। तो उसके बाद फिर ये हमारी टीम सक्रिय हुई और वहाँ पर कोई कुरावली में एक मुकदमा भी पंजीकृत किया गया इनके विरुद्ध चार सौ बीस, चार सौ सड़सठ, अड़सठ, इकहत्तर और छाछठ I T act का। और इसके बाद ट्रेस करके इनको पकड़ा गया। तो ये ग्यारह लोगों का गैंग है जो विभिन्न जनपदों से संबंधित हैं। इसमें बरेली के हैं, मुरादाबाद का है, कासगंज के हैं और इटावा से, कन्नौज से कई जनपदों के लोग हैं। और इसमें से जो मुख्य इनका मुखिया है जो संचालित करता था वो मोइनुद्दीन है, जो मीरगंज बरेली का रहने वाला है। और उसके साथ वाहिद खान है, मोहम्मद काशिफ है, मोहम्मद रिजवान है, शहादत अली है, अविनाश इटावा का रहने वाला है, मोहम्मद मोहसिन है बरेली का, खुश खुश नसीब है मेरठ का, लकी खान है बुलंदशहर का और गौरव यादव है ये कन्नौज का। तो ये लोग मुरादाबाद में एक कॉल सेंटर खोले थे। वहाँ पर कॉल सेंटर एक आरओ प्लांट के के उसमें खोले थे कि ये आरओ प्लांट का काम करते हैं, बट उससे इन्होंने इसी तरह की के मोबाइल्स को बहुत सारे डाटा लेकर के और विभिन्न लोगों को कॉल करते थे और वहाँ से ये कि इसमें जियो का टावर लगवा करके और हम उनको सुविधाएँ प्रोवाइड कराएंगे और उस पर खातों में पैसा ट्रांसफ़र कराते थे चीट करके। तो ये कई फेजेज में काम करते थे। पहले तो ये लोग कॉल करते थे और कॉल करके इनसे इनका शिकार करते थे, मोहरा बना शिकार करके और कुछ लोगों को ठगते थे। इसके बाद फिर इनके पास बहुत सारे लोग थे जो इनको विभिन्न खाता प्रोवाइड कराते थे और गरीब लोगों का ले करके और उन पे खाते में पैसा डलवाते थे और इसके बाद फिर उन खातों से पैसा नगद निकाल करके और फिर ये लोग आपस में बांटते थे। तो ये एक 11 सदस्यीय गैंग जिसका सरगना है मोइनुद्दीन, जो मीरगंज बरेली का रहने वाला है, इनको पकड़ा गया है। इनके कब्जे से चार पहिया दो वाहन बरामद किए गए हैं। एक स्विफ्ट डिजायर कार है और एक आई ट्वेंटी है। ये जो मोबाइल यूज करते थे, सत्रह एंड्रॉयड फ़ोन इस्तेमाल करने वाले इनके कब्जे से मिले हैं। इक्कीस एटीएम कार्ड, ये एटीएम कार्ड से पैसा निकालते थे, इक्कीस एटीएम कार्ड मिले हैं। और बैंक खातों के जो किट हैं, जो 24 बैंक खाते हैं जिन पे ये पैसा विभिन्न लोगों से ट्रांसफ़र कराए थे, वो मिले हैं। दो लैपटॉप और उनके साथ एसेसरीज हैं और बैंक के आठ बैंक के चेकबुक इनसे मिले हैं और ग्यारह लाख सत्तर हजार रुपए नगद इनके पास से बरामद हुआ है, जो जो इन्होंने ठगी किया था।
वहीं अभियुक्तों के कब्जे से दो चार पहिया वाहन, बारह एंड्रॉयड मोबाइल, एक आईफोन, छह कीपैड मोबाइल, चौबीस विभिन्न खातों के एटीएम कार्ड, एक कलर प्रिंटर, दो लैपटॉप, एक सीपीयू, एक पासपोर्ट, आठ विभिन्न बैंकों के चेकबुक, ग्यारह लाख सतहत्तर हजार नकद, तीन लाख विभिन्न बैंक खातों से फ्रीज किए गए, जिसके साथ ही तीन तमंचा, तीन सौ पंद्रह बोर और चार जिंदा कारतूस बरामद किए हैं। मैनपुरी से नफीस अली की रिपोर्ट।